नमस्कार साथियों, स्वागत करते हैं आप सभी का हमारा YouTube channel success with you पर। आज के इस वीडियो में 1 जुलाई का जितना भी महत्वपूर्ण हमारा करंट अफेयर्स बन सकता है उसको यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो में जो है आप लास्ट तक बने रहिएगा। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की। और सबसे पहले यहाँ पर जो है हम आज का करंट अफेयर्स डिस्कस कर लेते हैं। करंट अफेयर्स डिस्कस करने से पहले यहाँ पर आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अगर आप इस वीडियो की PDF चाहते हैं तो उसके लिए आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, उसकी लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की एक मोटिवेशनल थॉट के साथ। आज का मोटिवेशनल थॉट हमारा है कि मुश्किल इस दुनिया में कुछ भी नहीं, फिर लोग, फिर भी लोग इरादे तोड़ देते हैं। अगर दिल में हो कुछ करने की चाहत तो सितारे भी अपनी जगह छोड़ देते हैं। तो अगर एक बार आपने ठान लिया है किसी कार्य को करना है, किसी वर्क को करना है, या एक बार आपने अपना लक्ष्य निर्धारित कर दिया कर लिया है तो उसके लिए जो है आपको अपने इरादों को मजबूत रखना होगा। आपके अपने इरादे मजबूत होंगे तो आप अपने अपने लक्ष्य तक, अपनी मंजिल तक जरूर पहुंचेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की। और सबसे पहले पहला क्वेश्चन यहाँ पर हम डिस्कस कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन है कि हाल ही में किसे मिस इंडिया वर्ल्ड वाइड 2022 का ताज पहनाया गया है। चार ऑप्शन है यहाँ पर आपका, श्रुतिका माने, खुशी पटेल, वैदेही डोंगरे या नम्रता मेहरा। तो राइट आंसर आपका बनता है ऑप्शन बी, खुशी पटेल को हाल ही में मिस इंडिया वर्ल्ड वाइड 2022 का ताज आपका पहनाया गया है। ऑप्शन बी दोस्तों यहाँ पर हमारा राइट आंसर बनता है। देख लेते हैं इनसे जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। तो भारत के बाहर लंबे समय तक चलने वाली भारतीय सौंदर्य प्रतियोगिता मिस इंडिया वर्ल्ड वाइड 2022 की विजेता को ब्रिटिश बायोमेडिकल छात्रा खुशी पटेल के रूप में घोषित आपका किया गया। तो ये जो खुशी पटेल जी है यह कहाँ से बिलोंग करती है? तो यह आपके ब्रिटेन से बिलोंग करती है। श्रुतिका माने को सेकेंड रनर अप रही, यानी कि सेकेंड स्थान पर आपकी यहाँ पर ये जो है आपकी श्रुतिका माने रही है। वहीं आपके तीसरे स्थान पर वैदेही डोंगरे जो कि आपकी यूएसए की है वह आपके तीसरे स्थान पर रही है। तो पहले स्थान पर कौन है? खुशी पटेल है, जिन्हें कि हाल ही में मिस इंडिया वर्ल्ड वाइड 2022 का ताज आपका पहनाया गया है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं कि हाल ही में पशुपालन और डेयरी विभाग द्वारा किस शहर में वन हेल्थ पायलट प्रोजेक्ट शुरू किया गया है। तो राइट आंसर दोस्तों इसका आपका बनता है बेंगलुरु के अंतर्गत जो है हाल ही में वन हेल्थ पायलट प्रोजेक्ट जो है आपका शुरू किया गया। ऑप्शन सी यहाँ पर हमारा राइट आंसर बनता है। तो बेंगलुरु आपका कहाँ पर आता है? कर्नाटक के अंतर्गत आता है। और यहाँ पर जो केंद्र का पशुपालन और डेयरी विभाग है उसके द्वारा one health pilot launch pilot कार्यक्रम जो है आपका यहाँ पर लॉन्च किया गया है। कार्यक्रम का उद्देश्य चुनौतियों से निपटने के लिए पशु, मानव और पर्यावरण स्वास्थ्य के लिए हितधारकों को एक साझा मंच पर लाना इसको जो है इसके उद्घाटन का, इसको शुरू करने का प्रमुख उद्देश्य है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन यहाँ पर हम देख लेते हैं कि हाल ही में रिलायंस इंडस्ट्रीज के डिजिटल डिवीजन जियो इन्फोकॉम के बोर्ड के नए चेयरमैन के रूप में किसे नियुक्त किया है। चार ऑप्शन है ईशा अंबानी, अनंत अंबा अनंत अंबानी, मुकेश अंबानी या आकाश अंबानी। तो ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर बनता है आकाश अंबानी को हाल ही में जियो इन्फोकॉम के इनको इन्फोकॉम बोर्ड के नए अध्यक्ष के रूप में आपका नियुक्त किया गया है। आकाश अंबानी रिलायंस इंडस्ट्री के चेयरमैन मुकेश अंबानी के जो है आपके बेटे हैं। आकाश अंबानी ने साल 2014 में रिलायंस जियो के बोर्ड में ये आपके यहाँ पर शामिल हुए थे। तो ऑप्शन डी आकाश अंबानी यहाँ पर हमारा राइट आंसर बनता है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं कि हाल ही में रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन यानी कि डीआरडीओ ने स्वदेशी रूप से विकसित किस मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। तो राइट आंसर आपका बनता है ऑप्शन सी, इनके द्वारा हाल ही में एंटीटेक गाइडेड मिसाइल जो है इसको लॉन्च आपका किया गया है। तो ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर बनता है। डीआरडीओ और भारतीय सेना ने महाराष्ट्र के अहमदनगर में केके रेंज में स्वदेशी रूप से विकसित एंटीटेक गाइडेड मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। अर्जुन युद्ध टैंक से मिसाइल का सफल परीक्षण जो है आपका यहाँ पर किया गया है। तो यह भी हमारे लिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट बनता है। एंटीटेक गाइडेड मिसाइल है, परीक्षण कहाँ पर किया है तो इसका परीक्षण महाराष्ट्र के आ, का जो अहमदनगर का जो केके रेंज है वहां पर जो है इसका परीक्षण आपका किया गया है और इस टीके से टैंक से इसका जो है परीक्षण हुआ है। तो अर्जुन युद्ध टैंक से इस मिसाइल का जो है आपका सफल परीक्षण यहाँ पर किया गया है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन यहाँ पर देख लेते हैं कि देश के पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी पर एक फिल्म बनाई जा रही है, इस फिल्म का टाइटल निम्नलिखित में से क्या होगा। तो राइट आंसर आपका बनता है ऑप्शन बी, यहाँ पर हमारा राइट आंसर बनता है मैं रहूं या ना रहूं देश रहना चाहिए। यह यह पंक्तियां जो है अटल जी के द्वारा यहाँ पर की गई थी और इन्हें पंक्तियों पर जो है एक फिल्म बन रही है और उसका जो टाइटल होगा यही होगा, मैं रहूं मैं रहूं या ना रहूं देश रहना चाहिए। तो इस नाम से जो है उनके ऊपर एक फिल्म आपके यहाँ पर बन रही है। देख लेते हैं इनसे जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। तो पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी पर एक फिल्म बनाई जा रही है जिसका टाइटल मैं रहूं या ना रहूं देश रहना चाहिए अटल यह जो है आपकी है। फिल्म क्रिटिक तरुण आदर्श ने इस फिल्म को मोशन पोस्टर रिलीज कर इस बात की जानकारी आपके यहाँ पर दी है। तो दोस्तों यह भी इंपॉर्टेंट बनता है। अटल जी की यहाँ पर बात आई है तो अगर आपसे पूछा जाए कि अटल जी का जन्म कहाँ पर हुआ था तो इनका जन्म जो है आपका मध्य प्रदेश में होता है। कब होता है? 25 दिसंबर को होता है। इसीलिए प्रति वर्ष 25 दिसंबर को जो है आपका सुशासन दिवस यानी कि गुड गवर्नेंस डे जो है आपका मनाया जाता है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन यहाँ पर हम डिस्कस कर लेते हैं कि किस केंद्रीय मंत्रालय ने जिलों के लिए प्रदर्शन ग्रेडिंग इंडेक्स पीजीआई जारी किया है? चार ऑप्शन है शिक्षा मंत्रालय, किसान मंत्रालय, छात्र मंत्रालय या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों राइट आंसर आपका बनता है ऑप्शन है हाल ही में हाल ही में जो हमारा शिक्षा मंत्रालय है उसके द्वारा जो प्रदर्शन ग्रेडिंग इंडेक्स है वह आपका जारी किया गया है। तो केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय ने 2018-19 19-20 के लिए एक जिला निष्पादन ग्रेडिंग सूचकांक पीजीआईडी रिपोर्ट जारी की है। यह जिला स्तर पर स्कूल शिक्षा का आकलन करती है। जिला आधारित स्कूल परफॉर्मेंस ग्रेडिंग इंडेक्स के तहत एक इंडेक्स बनाकर स्कूली शिक्षा प्रणाली के प्रदर्शन का व्यापक विश्लेषण के आधार पर मूल्यांकन आपका किया जाता है। तो ऑप्शन है शिक्षा मंत्रालय, यहाँ पर हमारा राइट आंसर बनता है। अगला क्वेश्चन है कि केंद्रीय कृषि मंत्री ने किस राज्य में हनी टेस्टिंग लैब का उद्घाटन किया है? चार ऑप्शन है नागालैंड, मणिपुर, असम या मेघालय। तो दोस्तों राइट आंसर आपका बनता है इसका जो उद्घाटन है आपका नागालैंड में किया गया। ऑप्शन है नागालैंड, यहाँ पर हमारा राइट आंसर बनता है। तो नागालैंड की अपनी यात्रा के दौरान केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण मंत्री है नरेंद्र सिंह तोमर, इन्होंने आधिकारिक तौर पर दिमापुर शहद परीक्षण प्रयोगशाला का उद्घाटन किया है। शहद परीक्षण सुविधा मधुमक्खी पालकों को पालकों और उत्पादकों को उनके उत्पादित शहद के परीक्षण में सहायता करेगी। बात करें नागालैंड के कृषि मंत्री तो जी काइटे जो है यहाँ के कृषि मंत्री है। यहाँ के मुख्य सचिव जो है आपके कौन है तो जे आलम है। साथ ही केंद्रीय बागवानी आयुक्त तो कौन है तो प्रभात कुमार है। वहीं नागालैंड की बात करें इसकी राजधानी क्या है तो इसकी राजधानी आपकी कोहिमा है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं कि रोहिल खंडेला ने किस राज्य में रोहिल खंडेला किस राज्य में स्थित है जहां हाल ही में यूरेनियम के विशाल भंडार मिले हैं। चार ऑप्शन है केरल, महाराष्ट्र, राजस्थान या आंध्र प्रदेश। तो दोस्तों राइट आंसर आपका बनता है ऑप्शन सी आंध्र प्रदेश में रोहिल खंडेला स्थित है, जहां पर हाल ही में यूरेनियम के विशाल भंडार आपके मिले हैं। चलिए दोस्तों देख लेते हैं इससे जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। तो राजस्थान के सीकर जिले के खंडेला तहसील में मिले यूरेनियम के विशाल भंडार जो जो कि झारखंड और आंध्र प्रदेश के बाद राजस्थान यूरेनियम भंडार वाला तीसरा राज्य आपका बना है। तो सर्वाधिक जो भंडार है झारखंड और आंध्र प्रदेश में पाए जाते हैं, उसके बाद तीसरे स्थान पर कौन सा आता है तो राजस्थान आता है। वहीं यूरो यूरेनियम उत्पादक देशों की अगर यहाँ पर हम बात करते हैं तो सबसे पहला स्थान आपका कजाकिस्तान का आता है, उसके बाद कनाडा और ऑस्ट्रेलिया आपका आता है। वहीं भारत में सबसे पहले 1951 में जादूगुड़ा झारखंड में यूरेनियम की आपकी खोज की गई थी। तो यह भी क्वेश्चन स्टेटिक तौर पर इंपॉर्टेंट बनता है। सीधा सीधा क्वेश्चन आएगा कि भारत में सबसे पहले यूरेनियम की खोज कहां पर हुई थी? 1951 में हुई थी। कहां पर हुई थी? तो जादूगुड़ा झारखंड में इसकी जो है आपकी खोज यहाँ पर की गई थी। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन यहाँ पर हम देख लेते हैं कि हाल ही में कॉमनवेल्थ एसोसिएशन के सदस्य बनने वाले देश कौन से हैं? चार ऑप्शन है टोगो, गेबान, ईरान, ए और बी दोनों, यानी कि टोगो और गेबान दोनों। तो ऑप्शन डी हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है। देख लेते हैं इससे जुड़ी जानकारी। तो टोगो और गेबन की एंट्री के बाद कॉमनवेल्थ देशों में अब सदस्य संख्या आपकी यहाँ पर छप्पन हो गई है, यानी कि छप्पन देश इसके सदस्य देश आपके हो चुके हैं। तो दोस्तों यह भी हमारे लिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट बनता है। चलिए दोस्तों अब कल के करंट अफेयर्स का एक बार यहाँ पर हम क्विक रिविजन कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन है कि केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह संयुक्त राष्ट्र महासागर सम्मेलन 2022 में भाग लेंगे। यह सम्मेलन कहां आयोजित किया जाता है या किया जा रहा है? तो राइट आंसर आपका बनता है लिस्बन, पुर्तगाल में इसका आयोजन किया जा रहा है। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में 200 मीटर दौड़ में तीसरी सबसे तेज भारतीय महिला धावक आपकी कौन बनी है? तो ऑप्शन सी धनलक्ष्मी जो है हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है। तो धनलक्ष्मी हाल ही में जो है आपकी यहाँ पर भारत के तीसरे सबसे तेज महिला धावक आपकी यहाँ पर बनी है या भारतीय महिला धावक आपकी बनी है। अगला क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पर हम देखते हैं कि राष्ट्रीय कार्य दिवसों के लिए राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस आपका कब मनाया जाता है? तो दोस्तों प्रतिवर्ष उनतीस जून को राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस हमारे द्वारा मनाया जाता है। और इसको मनाने का क्या उद्देश्य है? तो जो हमारे पीसी महालनोबिस हुए थे उनके जो है कार्यों के लिए उनका उन्होंने जो इस क्षेत्र में योगदान दिया, सांख्यिकी के क्षेत्र में उनका जो योगदान था उनको याद करने के लिए, उनके उनको याद करने के लिए, उनके योगदानों को याद करने के लिए प्रतिवर्ष उनतीस जून को हमारे द्वारा राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस मनाया जाता है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन जो है यहाँ पर हम देखते हैं कि हाल ही में किस राज्य में स्थित है मेनार पक्षी गांव को आर्द्रभूमि क्षेत्र घोषित किया गया। चार ऑप्शन है हरियाणा, उत्तर प्रदेश, राजस्थान या मणिपुर। तो दोस्तों राइट आंसर आपका बनता है ऑप्शन सी राजस्थान को हाल ही में हाल ही में राजस्थान के राजस्थान का जो गांव है जिसका नाम है मेनार पक्षी गांव, इसको आर्द्रभूमि क्षेत्र आपका घोषित किया गया है। तो ऑप्शन सी राजस्थान यहाँ पर हमारा राइट आंसर बन जाता है। अगला क्वेश्चन है कि अंडर 23 एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में किस किसने कांस्य पदक जीता है? चार ऑप्शन है बजरंग पुनिया, दीपक पुनिया या फिर अजीब बे, अजीब वेक या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों ऑप्शन डी या ऑप्शन बी यहाँ पर हमारा राइट आंसर बनता है। दीपक पुनिया जी के द्वारा अंडर 23 एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में इन्होंने आपका कांस्य पदक जीता है। अगला क्वेश्चन था कि अंतर्राष्ट्रीय भारोत्तोलन महासंघ के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? चार ऑप्शन है मोहम्मद जलूद, रोहित केलकर, मोहन सिंह या मोहम्मद कासिम। तो ऑप्शन है मोहम्मद जलूद जो है हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है। अंतर्राष्ट्रीय भारोत्तोलन महासंघ के अध्यक्ष के रूप में मोहम्मद जलूद को आपका यहाँ पर नियुक्त किया गया है। तो दोस्तों ऑप्शन है यहाँ पर हमारा राइट आंसर बनता है। अगला क्वेश्चन था कि हाल ही में वस्तु एवं सेवा कर परिषद की सैंतालीसवीं बैठक कहाँ आयोजित की जा रही है? चार ऑप्शन थे नई दिल्ली, श्रीनगर, चंडीगढ़ या हरियाणा। तो दोस्तों राइट आंसर आपका बनता है चंडीगढ़ में जीएसटी कर परिषद की सैंतालीसवीं बैठक जो है आपकी चंडीगढ़ में आयोजित की जा रही है। तो यह भी हमारे लिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट बनता है।
अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों के जनक का निधन हो गया है, उनका नाम क्या है? चार ऑप्शन है वी कृष्णमूर्ति, आर रविंद्रन, गोपीचंद्र नारंग, रविकांत दिलीप। तो राइट आंसर आपका बनता है वी कृष्णमूर्ति का हाल ही में निधन हो गया है, जिन्हें कि सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों के जनक जो है आपका माना जाता था। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं कि हाल ही में किस भारतीय पूर्व हॉकी खिलाड़ी और ओलंपिक पदक विजेता का 75 वर्ष की आयु में निधन हो गया है। चार ऑप्शन है राजपाल सिंह, अजित पाल सिंह, आपके वरिंदर सिंह या हरदयाल सिंह। तो राइट आंसर आपका बनता है ऑप्शन सी वरिंदर सिंह का हाल ही में जो है आपका निधन हो गया है, जो कि आपके पूर्व हॉकी खिलाड़ी ओलंपिक पदक विजेता भी आपके रह चुके थे। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में गुजरात में खेल मंत्रियों के दो दिन के राष्ट्रीय सम्मेलन का उद्घाटन किसने किया? चार ऑप्शन है मुख्तार अब्बास नकवी, रामचंद्र प्रसाद, नारायण तातू राणे या अनुराग ठाकुर। तो ऑप्शन डी अनुराग ठाकुर यहाँ पर हमारा राइट आंसर बनता है। तो हाल ही में गुजरात में खेल मंत्रियों के दो दिन के राष्ट्रीय सम्मेलन का जो उद्घाटन है किसने किया? अनुराग ठाकुर जी के द्वारा आपका किया गया। और ये वर्तमान में क्या है? तो वर्तमान में यह हमारे भारत के खेल मंत्री है। तो दोस्तों यह भी हमारे लिए यह पर इंपॉर्टेंट बन जाता है। चलिए दोस्तों कल जो आपसे यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया था उसको हम देख लेते हैं। वह देखने से पहले यहाँ पर आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अगर आप मध्य प्रदेश जिला न्यायालय सहायक ग्रेड थ्री एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या फिर स्टेनो मुख्य परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए शानदार डिक्टेशन कोर्स हमारी ऐप पर आपके लिए उपलब्ध है। साथ ही वर्ष 2015 और 17 में बोली गई जो डिक्टेशन थी उसकी PDF भी जो है हमारी ऐप पर उपलब्ध है। तो दोस्तों अगर आप इस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो हमारा app success with you download कर सकते हैं, उसकी लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। साथ ही अगर दोस्तों आप CPCT एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उससे सम, उससे जुड़े हुए संपूर्ण नोट्स उस और उसका जो क्विज है हमारे हमारे यहाँ पर जो है यानी कि हमारे इस ऐप पर उपलब्ध है। तो उसको जो है आप यहाँ पर डाउनलोड कर सकते हैं और जो है अपनी मेहनत जो है उसको और आप आगे बढ़ा सकते हैं। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन यहाँ पर हम डिस्कस कर लेते हैं कि अत्याचारों के पीड़ितों के समर्थन में संयुक्त राष्ट्र द्वारा मान्यता प्राप्त अंतर्राष्ट्रीय दिवस विश्व स्तर पर कब मनाया जाता है? तो दोस्तों राइट आंसर आपका बनता है प्रतिवर्ष जो है 26 जून को यह दिवस आपका मनाया जाता है। दोस्तों कल आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में 2000 मीटर दौड़ में तीसरी सबसे तेज भारतीय महिला धावक कौन बनी है? चार ऑप्शन है अनुश्रिया गुलाटी, ऐश्वर्या पीसे, धनलक्ष्मी या शिवानी पृथ्वी। तो ऑप्शन सी धनलक्ष्मी हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है। चलिए दोस्तों आज का क्वेश्चन जिसका जवाब आप सभी को हमें यहाँ पर कमेंट करके बताना है। क्वेश्चन है कि हाल ही में किसे Miss India world world वाइड 2022 का ताज पहनाया गया है? चार ऑप्शन है, श्रुति माने, खुशी पटेल, वैदेही डोंगरे या नम्रता मेहरा। तो इसका जो भी सही जवाब हो, इसका जो भी राइट आंसर हो, आप सभी को हमें यहाँ पर कमेंट करके बताना है। तो दोस्तों यह था हमारे आज के करंट अफेयर्स का सेशन। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा। चैनल पर अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा, बेल नोटिफिकेशन को प्रेस करके रखिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो इसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।